हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर हमें एक कमरे में पुट्टी करानी है तो उसका खर्चा क्या आएगा। और जाहिर सी बात है कि अगर आपको एक कमरे का खर्चा पता चल जाएगा तो आप अपने पूरे मकान के कमरों का खर्चा भी निकाल लेंगे। लेकिन यह खर्चा निकालने से पहले मैं आपको पुट्टी के बारे में कुछ जरूरी बातें बताना चाहूंगा जो आपको जरूर पता होनी चाहिए या जिसमें ज्यादातर लोग अक्सर कंफ्यूज ही रहते हैं। सबसे पहली बात तो लोग सोचते हैं कि पुट्टी कराने में खर्चा क्या आएगा, जो आता है लगभग 10 से 11 रुपए पर स्क्वायर फीट विद मटेरियल और लेबर। ये कैसे आएगा इस पर तो हम डिटेल में बात करने ही वाले हैं, पर पहले मैं आपकी कॉमन कंफ्यूजन खत्म कर देता हूं। दूसरी बात कि मुझे कौन सी पुट्टी यूज करनी चाहिए, कौन सी पुट्टी बेस्ट रहेगी, मींस कौन सी कंपनी की पुट्टी करवाऊं। तो फ्रेंड्स, वैसे तो आप कोई भी Wall Putty करें कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर मेरे हिसाब से मैं सजेस्ट करूंगा सिर्फ 3 कंपनी की ही Wall Putty जो मैंने प्रैक्टिकली यूज की है, जिनमें नंबर 3 पर मैंने रखा है एशियन Wall Putty को। जैसा कि आप सब जानते हैं कि एशियन एक बहुत बड़ी मैन्युफैक्चरर कंपनी है जो पेंट भी बनाती है। यह सीमेंट बेस्ड पुट्टी बनाती है जिसका कवरेज एरिया भी बहुत अच्छा होता है, तो आप इसे यूज कर सकते हो। दूसरी है जेके Wall Putty. यह भी काफी अच्छी Wall Putty है इंटीरियर और एक्सटीरियर के लिए, जिसकी कवरेज भी बहुत अच्छी है और यह पुट्टी बहुत अच्छी शाइनिंग भी देती है। इसके साथ साथ यह वाटर रेजिस्टेंट होने के कारण सीपेज को भी कम करती है, तो आप इसे भी यूज कर सकते हैं। और नंबर 1 पर है मेरी फेवरेट बिरला वाइट पुट्टी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि यह एक जाना माना नाम है जो आपको हर गांव और शहर में मिल जाएगी। यह एक cement based water resistant strong bonding good coverage area और स्मूथ फिनिशिंग देने वाली पुट्टी है, जो पुट्टी पेंट फ्रेंडली भी होती है और नमी को भी कम करती है। तो इन तीनों में से आप कोई भी पुट्टी यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब तीसरी बात आती है Primer की। बहुत से लोगों की कंफ्यूजन रहती है कि पहले पुट्टी करें या Primer, या Primer करना जरूरी होता है पुट्टी करने से पहले। तो दोस्तों, वैसे कॉन्ट्रैक्टर की तो ये जनरल प्रैक्टिस होती है कि पहले तो वह एक कोट Primer का करते हैं फिर उस पर पुट्टी। पर बिरला जैसे ब्रांड की पुट्टी के बैग पर स्पेशल लिखा होता है कि इसे करने के लिए Primer की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। इसीलिए यह बेस्ट रहेगा कि आप पुट्टी करने से पहले उस मैन्युफैक्चरर की गाइडलाइंस को जरूर पढ़ लें। ओके फ्रेंड्स, तो ये 3 कॉमन कंफ्यूजन है, I hope आपकी क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। तो मान लो ये हमारा एक रूम है 10 बाय 10 फीट का, जिसमें एक खिड़की है और एक दरवाजा है। खिड़की का साइज है 3 बाय 4 यानी कि 12 स्क्वायर फीट और डोर का साइज है 7 बाय 3 यानी कि 21 स्क्वायर फीट। और ये टोटल हो गया 12 प्लस 21 is equal to 33 square feet. Means इस पूरे कमरे में सिर्फ खिड़की और दरवाजों को छोड़कर पूरे में पुट्टी होनी है। तो इसीलिए पहले हम इस कमरे का नेट एरिया पता कर लेंगे कि कितना है डोर और विंडो को छोड़कर। तो आइए कैलकुलेट करते हैं।
तो वॉल एरिया होगा हमारा, wall area is equal to, दीवारें हैं 10 बाय 10 फीट की, यानी कि 10 फीट लंबी और 10 फीट चौड़ी। तो एक दीवार का एरिया हो जाएगा 10 into 10 is equal to 100 square feet. और कमरे में टोटल 4 दीवारें हैं, तो 4 दीवारों का टोटल एरिया होगा 4 into 100 is equal to 400 square feet. तो ये 400 स्क्वायर फीट तो वॉल्स का एरिया हो गया। अब सीलिंग यानी कि छत का एरिया, क्योंकि इस पर भी पुट्टी होनी है तो छत का एरिया भी सेम होगा 10 बाय 10 फीट का, यानी कि छत का एरिया भी होगा 100 स्क्वायर फीट। तो हमारा टोटल एरिया हो जाएगा wall area plus ceiling area is equal to, wall area हमारा 400 square feet plus ceiling area हमारा 100 स्क्वायर फीट, तो टोटल एरिया हो गया 400 प्लस 100 is equal to 500 square feet. लेकिन इनमें से हमें दरवाजे और खिड़की का एरिया निकालना पड़ेगा। तो दरवाजे और खिड़की का हमारा एरिया है 33 स्क्वायर फीट। तो पुट्टी के लिए नेट एरिया होगा 500 माइनस 33 is equal to 467 square feet after deduction of door and windows. तो हमारा नेट एरिया हमें पता है जिस पर पुट्टी होनी है। अब पुट्टी रिक्वायरमेंट निकालने से पहले आपको यह डिसाइड करना होता है कि आपको कितने कोट पुट्टी के करने हैं। Don't worry, मैं आपको यह भी बता देता हूं कि आप ये कैसे डिसाइड करेंगे कि आपको कितने कोट करने हैं। देखिए, आपको क्या चेक करना है कि अगर आपकी प्लास्टरिंग फिनिश बहुत रफ है तो आपको एक परफेक्ट फिनिश के लिए 3 कोट करने हैं। पर अगर आपकी सरफेस फिनिश एक्सेप्टेबल है और इसमें कोई ज्यादा मेजर अंडुलेशन नहीं है तो आप 2 कोट कर लेंगे तो भी काफी रहेंगे। ये मैंने आपको इसलिए बताया है क्योंकि कितनी पुट्टी लगेगी या पुट्टी की कवरेज टोटली आपके प्लास्टर सरफेस की कंडीशन, इसे अप्लाई करने वाले मिस्त्री और नंबर ऑफ कोट पर पूरी तरह डिपेंड करती है। तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप एशियन जेके और बिरला व्हाइट पुट्टी में से कोई भी पुट्टी यूज करते हैं तो इनका कवरेज एरिया क्या होता है। बेफिक्र रहिए, यहां मैं किसी ब्रांड की एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूं, ये मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन ब्रांड है। आपका जो मन करे आप उस ब्रांड को यूज कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इनका कवरेज एरिया क्या होता है, क्वांटिटी इन बैग, अमाउंट और कवरेज एरिया। देखिए, मार्केट में पुट्टी 4 तरह की पैकिंग में आती है, 40 केजी, 20 केजी, 5 केजी और 1 केजी के पैक में, जिसमें 40 केजी का बैग आपको पड़ता है अप्रोक्स 1000 रुपए का, 20 केजी का बैग पड़ेगा आपको अप्रोक्स 550 रुपए का, 5 केजी का बैग पड़ेगा आपको अप्रोक्स 150 रुपए का और 1 केजी का बैग आपको पड़ेगा लगभग 35 रुपए का। मींस जितनी छोटी पैकिंग आप लेंगे उतनी ही आपको महंगी पड़ेगी। तो बेटर रहेगा कि अगर आपका एरिया ज्यादा है तो आप बल्क में ही पुट्टी खरीदें। अब अगर कवरेज एरिया देखें तो 2 कोट के लिए पर केजी आपकी पुट्टी एरिया कवर करेगी अप्रोक्स 12 से 15 स्क्वायर फीट और 3 कोट के लिए अप्रोक्स 8 से 12 स्क्वायर फीट एरिया पर केजी में। It means एक 40 केजी के बैग में आपका लगभग 480 से 600 स्क्वायर फीट एरिया कवर हो जाएगा अगर आप 2 कोट करवाते हैं, और 320 से 480 स्क्वायर फीट एरिया अगर आप 3 कोट करवाते हैं तो।
तो हमारा नेट एरिया है 467 स्क्वायर फीट। तो इसके लिए आपको सिर्फ एक 40 केजी का बैग ही काफी है, जो पड़ता है अप्रोक्स 1000 रुपए का। तो एक रूम में पुट्टी लगेगी 1000 रुपए की प्लस लेबर चार्ज। और अगर आप डायरेक्ट खुद से लेबर पकड़कर पुट्टी करवाते हो तो लेबर लेती है पुट्टी करने का लगभग 5 से 7 रुपए पर स्क्वायर फीट 2 कोट करने के लिए, और 7 से 10 रुपए पर स्क्वायर फीट 3 कोट करने के लिए। तो टोटल एरिया है 467 square feet into average rate पकड़ लो 8 रुपए, तो इंटू 8 is equal to 3736 रुपए, यानी कि एक कमरे की लेबर कॉस्ट मटेरियल से ज्यादा आती है। तो ये टोटल मटेरियल और लेबर की एक कमरे की पुट्टी का खर्चा हो जाएगा 1000 प्लस 3736 is equal to 4736 रुपए। तो हमारे 467 स्क्वायर फीट में अप्रोक्स 4736 रुपए का खर्चा आएगा। Means 4736 divide by 467 is equal to 10.14 और 11 रुपए पर स्क्वायर फीट का। और अगर हम यही डायरेक्ट ठेकेदार को दे दें विद मटेरियल तो वो ले लेता है आपसे 15 से 20 रुपए पर स्क्वायर फीट। तो अब आपको डिसाइड करना है कि आपको यह काम कैसे करवाना है। तो I hope कि दी गई जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी। So if you learn something please like the video and share it with someone who might benefit from it. So friends, see you in the next video. Thanks for watching, have a nice day.